नमस्कार दोस्तों में नाम स्रीकान कुमर अब देख रेट जेट प्रोसेस आज बात करने वाली इस वीडियो में दोस्तों पीम किसान की बहुत बड़ी अपडेट आया है जो सभी अस्टेट के लिए है दोस्तों अगर आप पीम किसान समान इदी योजना में अपना बैंक ए अपिकान को हम किस फरकार से चेंज कर सकते हैं दोस्तों अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास TAK आपको देखना होगा है तो चले दोस्तों वीडियो को सुरू करने से पहले में एक चैनल पे नहीं तो में चैनल को सब्सक्रेब कर लीजिए प्लाइग PM किसान उसके बाद सर्च के option पे click करदना है click करने के बाद दोस्तों सबसे उपर में जो link दिख रहा है PM किसान इस link पे आपको click करदना है click करने के बाद दोस्तों PM किसान समान इधी योजना का official website इस पर card से यहाँ पे open हो जाता है दोस्तों सबसे पहले हम चेक करते है PM किसान समान इधी योजना का status कि कौन सी बैंक में हमें पैसा मिल रहा है या नहीं मिल रहा है तो चलिए सबसे पहले हम चेक करते हैं दोस्तों status चेक करने के लिए सबसे पहले इस परकार से नीचे आना है और दोस्तों एक option आपको देखने नमबर को टाइप कर देना है उसके बाद गेट डाटा के ओप्शन पे क्लिक कर देना है दोस्तों इस प्रकार से PM किसान समान इधी योजना का स्टेटस ओपेन हो गया है और दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको देखने के लिए मिल रहा एक काउंट नमबर तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है पेमेंट मोड का यहाँ पे जो ऑप्शन दीख रहा है यहाँ पे दिखे लिखा हो पेमेंट मोड अधार यानि जो है कि आपको इनस्टॉल्मेंट मिलेगा PM किसान समान इधी योजना का पैसा मिलेगा अधार काट के थुरू स में लिंक होगा उसी बैंक में जो है कि क्रेडिट किया जाएगा अब दोस्तों यहां पर जो है कि एकाउंट नंबर से क्रेडिट नहीं किया जाएगा क्रेडिट किया जाएगा यहां पर अधार काड के थूस डिवी टी के मादियम से आपके एकाउंट में पैसा को ट्रांसफर किया जाएगा अब दोस्तों बात करते हैं कि अधार काट के साथ कौन सी बैंक लिंक है तो दोस्तों यहाँ आपको वबस लाज़ते हैं कि अगर आपके हाल फिलाल में पीम किसान समान इदी योजना का पैसा आएगा तो दोस्तों सबसे पहले आपको चेक करना चाहते हैं कि कौन सी बैंक में आया है तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा बैंक का नाम और यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा account number, यानि इसी bank में जो है कि आपका पैसा transfer किया गया है जो अधार card के through से send किया गया, यानि DBT के माधियम से credit किया गया है तो दोस्तों अगर आप PM की सामान इदी, योजना का bank account change करना चाहते हैं, या फिर आप इस bank में, जिस bank में आपको मिल रहा है उस bank में आप नहीं लेना चाहते हैं दूसरे bank में लेना चाहते हैं तो दोस्तों उसके लिए आप क्या कर सकते हैं कैसे आप बदल सकते हैं तो उसके लिए इस video को आपको complete देखना होगा दोस्तों इस bank में आपको payment मिल रहा है और इस bank में आप payment नहीं लेना चाहते हैं तो दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना होगा दोस्तों change करने के लिए सबसे पहले जो है कि आप जो है कि इस bank का head branch है head branch में आपको जाना है और manager से आपको मिलना होगा और दोस्तों वहाँ पे आपको बोलना होगा कि मेरा बैंक में अधार NPCI जो link है उसको हटाना है तो वहाँ पर आपको एक application form दिया जाएगा उस form को आपको फिलप करना है फिलप करने के बाद दोस्तों वहाँ पर आपको जमा करना है जमा करने के बाद दोस्तों जो भी आपके बैंक में अधार NPCI जो link है उसको हटा दिया जाएग फिर दोस्तो जो बैंक को आपको लिंक करना चाहते हैं जो आप बैंक को PM किसान समानी दी होजना में जोड़ना चाहते हैं उस बैंक में जो head branch है उस branch में आपको जाना होगा और फिर आपको manager से मिलना होगा और manager से आपको बोलना होगा कि हमें जो है कि बैंक खाता में अधार NPCI link करना होगा तो वहाँ पर दोस्तों आपको एक form दिया जाएगा उस form को परिल अप करके आपको वहाँ पर जमा करने के बाद दोस्तों आपके बैंक में जो है कि अधार NPCI link हो जाएगा अधार के काड़ के थरू से यहा पे पैसा को payment, यानि credit किया जाएगा दोस्तो, PM किसान समान इदी योजना का पैसा transfer करते समय दोस्तो, यहाँ पे चेक किया जाएगा कि इस अधार काड़ में कौन सी bank link है और जो भी bank link होगा, उसी bank में जो है कि credit किया जाएगा PM किसान समान इदी योजना का पैसा दोस्तों कहने का मतलब यही है कि जिस बैंक में अधार NPCI आप लिंग करवाते हैं उसी बैंक में जो है कि PM किसान समान इदी योजना का पैसा ट्रांसफर किया जाएगा तो कहने का मतलब यही दोस्तों कि PM किसान समानी दी योजना का जिस बैंक में आप लेना चाते हैं उस बैंक में सबसे पहले आपको अधार NPCI को लिंक करवाना होगा उसके बाद दोस्तो एटोमेटिक पैसा जो है कि PM किसान समानी दी योजना का जो पैसा है तो में आपको सबस्क्राइब के लिए बिलाएकन गंती को भी प्रेस के लिएगा